तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम लोग magnetic field due to electric current ये आपका नया चैप्टर स्टार्ट करने वाले हैं, ठीक है, class 12 का। तो दोस्तों ये magnetic field due to electric current ये चैप्टर स्टार्ट करने से पहले दोस्तों मैग्नेट क्या होता है और magnetic field kya hoti hai इसके बारे में थोड़ी जानकारी लेते हैं। तो अब सबसे पहले देखते हैं दोस्तों ये मैग्नेट क्या होता है। तो मैग्नेट क्या होता है देखिए दोस्तों, the material which attract iron containing objects but attract और रिपेल अदर मैग्नेट्स, ठीक है, तो उस मटेरियल को मैग्नेट बोला जाता है। तो ये बड़ी सुपरफिशियल लेवल की डेफिनेशन है दोस्तों, बहुत ही डीप में हम यहाँ पे नहीं पढ़ रहे हैं। अगर डीप में पढ़ोगे तो आपके ध्यान में आएगा दोस्तों कि ये मैग्नेट भी एक आयरन ही होता है, ठीक है। तो अभी के लिए दोस्तों सिर्फ इतना ध्यान में रखिए कि एक ऐसा मटेरियल होता है कि जो आयरन कंटेनिंग ऑब्जेक्ट्स को अपनी तरफ खींचता है, लेकिन अगर मैग्नेट होगा तो उसको अट्रैक्ट करेगा या रिपेल करेगा, वो डिपेंड है उसकी पोजीशन कैसी है, ठीक है। तो अब सबसे पहले दोस्तों इस मैग्नेट का आयरन कंटेनिंग ऑब्जेक्ट्स या आयरन के ऊपर क्या असर होता है वो हम यहाँ पे देखते हैं। तो सबसे पहले दोस्तों जो मैग्नेट होता है उस मैग्नेट के दो पोल्स होते हैं, एक पोल को हमने नॉर्थ बोला है और दूसरा जो पोल है उसको हमने साउथ बोला है, ठीक है। तो ये एक बार मैग्नेट है, ऐसे बहुत सारे टाइप्स हैं मैग्नेट के, यहाँ पे मैंने बार मैग्नेट दिखाया हुआ है, ठीक है। तो अगर दोस्तों कुछ आयरन कंटेनिंग ऑब्जेक्ट जैसे कि आयरन के नेल्स अगर आप यहाँ पे लेके जाओगे, अगर ये नेल्स आप देखिए नॉर्थ पोल के पास लेके जाओगे तो ये नॉर्थ पोल इसको अट्रैक्ट करेगा, अगर ये नेल्स आप साउथ पोल के पास लेके जाओगे तो ये साउथ पोल भी दोस्तों इनको अट्रैक्ट करेगा, ठीक है। लेकिन अगर ये नेल को आप यहाँ पे बीच में लेके जाओगे तो ये इसको अट्रैक्ट नहीं करेगा। इसका एक्सपेरिमेंट करके आप पता कर सकते हो। आपको क्या करना है, आयरन के कुछ नेल्स लेने हैं, इसके अंदर ये मैग्नेट को डालना है। जैसे ही आप बाहर निकालोगे दोस्तों तो आपको ये आयरन के जो नेल्स हैं वो कुछ इस तरीके से चिपके हुए मिलेंगे, ठीक है। ये एक दूसरे को कुछ इस तरीके से चिपके चिपके हुए मिलेंगे आपको। यहाँ पे आपको बीच में कोई नेल नहीं दिखाई देगा, ठीक है। ये एक दूसरे को जो है ना ये मैग्नेट से कुछ इस प्रकार से आपको चिपके हुए दिखेंगे, ठीक है। तो ये मैग्नेट का आयरन के ऊपर ऐसा इफेक्ट होता है। तो अब देखते हैं दोस्तों ये जो मैग्नेट है इसका दूसरे मैग्नेट के ऊपर ऊपर जो है क्या क्या इफेक्ट होगा। तो जैसे कि हमने यहाँ पे देखा हुआ है कि एक मैग्नेट दूसरे मैग्नेट को अट्रैक्ट भी कर सकता है और रिपेल भी कर सकता है। ये किस पे डिपेंड होता है दोस्तों? अगर देखिए एक जो मैग्नेट है इसके सेम पोल्स अगर आप पास पास लेके आते हो, जैसे कि ये नॉर्थ पोल है, दूसरे मैग्नेट का भी नॉर्थ पोल अगर आप यहाँ पे इसके पास लेके आओगे तो ये दो मैग्नेट्स एक दूसरे को क्या करेंगे, यहाँ पे रिपेल करेंगे, ठीक है। ये जो सेम पोल्स हैं ये एक दूसरे को रिपेल करते हैं। लेकिन अगर दोस्तों यही मैग्नेट आप अगर इस पोजीशन में रखोगे रखोगे ना, देखिए यहाँ पे ये नॉर्थ पोल और साउथ पोल, अगर दूसरा मैग्नेट आप यहाँ पे कुछ इस प्रकार से रखोगे कि इसका नॉर्थ जो साउथ पोल है वो नॉर्थ पोल के पास आ जाए, तो ये एक दूसरे को क्या करेंगे, अब ये एक दूसरे को अट्रैक्ट करेंगे। ये जो अपोजिट पोल्स हैं वो एक दूसरे को अट्रैक्ट करते हैं, सेम पोल्स जो हैं वो एक दूसरे को रिपेल करते हैं, ठीक है।
तो दोस्तों एक मैग्नेट दूसरे मैग्नेट के ऊपर या फिर दूसरे आयन कंटेनिंग ऑब्जेक्ट के ऊपर जो फोर्स लगाता है वो नॉन कॉन्टैक्ट फोर्स होता है। यहाँ पे कोई कॉन्टैक्ट नहीं, फिर भी ये रिपेल कर रहा है। तो फिर एक मैग्नेट दूसरे मैग्नेट के ऊपर बिना कॉन्टैक्ट के दोस्तों फोर्स कैसे लगा रहा है, उसके बारे में अब हम यहाँ पे डिस्कस करने वाले हैं। तो अब देखते हैं दोस्तों एक मैग्नेट दूसरे मैग्नेट के ऊपर बिना कॉन्टैक्ट के कैसे फोर्स लगा रहा है, ठीक है। तो इसको समझने के लिए दोस्तों एक चार्ज दूसरे चार्ज पर बिना कॉन्टैक्ट के फोर्स कैसे लगाता है ये हम पढ़ चुके हैं, उसको थोड़ा सा यहाँ पे एक्सप्लेन करते हैं। तो अब देखते हैं दोस्तों इलेक्ट्रिक चार्ज जो होता है वो दूसरे चार्ज पे फोर्स कैसे लगाता है विदाउट कॉन्टैक्ट। तो सपोज दोस्तों देखिए यहाँ पर आपके पास एक चार्ज है, मान लेते हैं ये एक पॉजिटिव चार्ज है प्लस क्यू, ठीक है। तो इसके पास अगर आप दोस्तों कोई दूसरा चार्ज लेके आते हो तो ये उसके ऊपर एक फोर्स लगाएगा। तो ये चार्ज उसके ऊपर फोर्स क्यों लगा रहा है, क्योंकि दोस्तों चार्ज जो है इसके आसपास की जो स्पेस है इसको मॉडिफाई करता है, ठीक है। मतलब इसके आसपास एक फील्ड बनाता है और अगर उस फील्ड में कोई दूसरा चार्ज एंटर करेगा तो ये उसके ऊपर फोर्स लगाएगा, ठीक है। तो फोर्स किस डायरेक्शन में लगेगी इसको इमेजिन करने के लिए दोस्तों हम यहाँ पे फील्ड लाइंस का यूज़ करते हैं। और फील्ड लाइंस ड्रॉ करने के लिए हमने दोस्तों बाय डिफ़ॉल्ट यहाँ पे जिस चार्ज का यूज़ किया है वो हमने पॉजिटिव चार्ज का, पॉजिटिव टेस्ट चार्ज का यूज़ किया है, ठीक है। तो फील्ड की डायरेक्शन क्या होगी हर एक पॉइंट पर वो निकालने के लिए हम क्या करते हैं दोस्तों, यहाँ पे हम एक पॉजिटिव चार्ज टेस्ट चार्ज लेके आते हैं और इस पॉइंट पर टेस्ट चार्ज पर जिस जिस डायरेक्शन में फोर्स लगेगा वही डायरेक्शन इसके इलेक्ट्रिक फील्ड की होगी। तो यहाँ पे अगर आप दोस्तों टेस्ट चार्ज रखोगे तो इस डायरेक्शन में इसके ऊपर फोर्स लगेगी, तो इस पॉइंट पर इलेक्ट्रिक फील्ड की ये डायरेक्शन है। तो हर एक पॉइंट पर आप टेस्ट चार्ज अगर रखोगे तो आपको दोस्तों फील्ड लाइंस कुछ इस प्रकार से मिलेंगी, ठीक है। ये जो पॉजिटिव चार्ज होता है इसकी जो फील्ड लाइंस होती हैं ये कुछ इस प्रकार की होती हैं, ये ऑलरेडी हम देख चुके हैं इलेक्ट्रोस्टैटिक्स में, ठीक है। इसका मतलब क्या है कि अगर आप यहाँ पे टेस्ट चार्ज रखोगे तो उसके ऊपर इस डायरेक्शन में फोर्स लगने वाला है, अगर आप यहाँ पे टेस्ट चार्ज रखोगे तो इस डायरेक्शन में फोर्स लगेगा उस उसके ऊपर, ओके। तो ये फील्ड लाइंस हम हमने इमेजिन की है ताकि हमको पता चले कि चार्ज पर किस डायरेक्शन में फोर्स लगने वाला है, ठीक है। तो जैसे दोस्तों ये चार्ज जो है दूसरे चार्ज पर फोर्स कैसे लगाता था, ये यहाँ की स्पेस मॉडिफाई करता है और ये दूसरे चार्ज पर फोर्स लगाता है, ठीक है। वैसे ही दोस्तों एक मैग्नेट दूसरे मैग्नेट के ऊपर कैसे फोर्स लगा रहा है, ये भी मैग्नेट क्या करता है दोस्तों, इसके आसपास की जो स्पेस है इसको मॉडिफाई करता है, मतलब यहाँ पे ये एक फील्ड क्रिएट करता है और अगर उस फील्ड के अंदर कोई दूसरा मैग्नेट आएगा तो ये उसके ऊपर फोर्स लगाएगा, ठीक है। तो इलेक्ट्रिक चार्ज के जो फील्ड लाइन्स है उसको निकालने के लिए जैसे दोस्तों हमने यहाँ पे पॉजिटिव टेस्ट चार्ज का यूज़ किया था, वैसे ये जो बार मैग्नेट या कोई भी मैग्नेट हो उसकी मैग्नेटिक लाइंस निकालने के लिए दोस्तों हम यहाँ पे पोल का यूज़ करेंगे। और जो पोल हमने सिलेक्ट किया है वो दोस्तों है नॉर्थ पोल, ठीक है। और क्योंकि दोस्तों नॉर्थ पोल नॉर्थ पोल जो है ये अकेला एग्जिस्ट नहीं कर सकता, नॉर्थ पोल या साउथ पोल जो है ये अकेला एग्जिस्ट नहीं कर सकता, क्यों नहीं कर सकता? क्योंकि अगर दोस्तों देखिए, अगर मैग्नेट को आपने कट किया है, ये जो नॉर्थ पोल है और ये साउथ पोल है, इसको सेपरेट करने के लिए जैसे ही आप इस मैग्नेट को कट करते हो, इमीडिएटली ये जो एंड है ये साउथ पोल की तरह बिहेव करने लगता है और ये जो पोल, ये जो पार्ट है इसका, ये एंड, ये नॉर्थ पोल की तरह बिहेव करने लगता है, ठीक है। तो ये जो दो पोल्स हैं इनको आप सेपरेट नहीं कर सकते, ठीक है। तो ये जो मैग्नेट है, इस मैग्नेट की जो magnetic field लाइंस है उसको ड्रॉ करने के लिए दोस्तों हम यहाँ पे कंपास का यूज़ करेंगे। तो दोस्तों ये कंपास क्या होता है? ये कंपास एक ऐसा डिवाइस है जो कि हमें डायरेक्शन बताने के काम आता है, ठीक है। इसके अंदर ये एक नीडल होती है, मैग्नेटिक नीडल, जिसका ये रेड कलर का नॉर्थ पोल एज्यूम करते हैं और ये ब्लैक कलर का जो है एज्यूम करते हैं कि ये साउथ पोल है। ये एक नीडल होती है जो कि फ्री टू मूव होती है, ठीक है। तो जैसे ही ये जो कंपास है इसको आप इस मैग्नेट के पास लेके आओगे, ये डिफ्लेक्ट करेगी, ओके। तो इसका जो नॉर्थ पोल है वो जिस डायरेक्शन में डिफ्लेक्ट करेगा वही डायरेक्शन होगी इसके magnetic field की, ठीक है। तो सबसे पहले हम क्या करते हैं दोस्तों, हम सबसे पहले देखिए हम इसको क्या करेंगे, हम इसको इस पॉइंट पे लेके आते हैं, ठीक है। मतलब यहाँ पे हम क्या करेंगे, magnetic field की डायरेक्शन पता करेंगे, ठीक है। तो हम क्या करते हैं, देखिए यहाँ पे कंपास लेके आते हैं। जैसे ही यहाँ पे कंपास लेके आओगे दोस्तों, ये नॉर्थ पोल है, ये रेड कलर का जो है नॉर्थ पोल है, ठीक है। तो ये क्या करेगा, ये इसको रिपेल करेगा, ये नॉर्थ पोल के ऊपर फोर्स लगाएगा, ठीक है। तो इमीडिएटली क्या होगा दोस्तों, ये जो मैग्नेटिक नीडल है ये डिफ्लेक्ट कर जाएगी। मतलब देखिए ये नॉर्थ पोल के ऊपर इस डायरेक्शन में फोर्स लग रहा है, ठीक है, ओके। तो अब दोस्तों इस पॉइंट पर इस डायरेक्शन में क्या होगा, ये magnetic field की डायरेक्शन होगी, ओके। तो हर एक पॉइंट पर आप क्या कर सकते हो दोस्तों, यहाँ पर magnetic field की डायरेक्शन पता कर सकते हो। तो magnetic field की डायरेक्शन पता करने के लिए अब ये कंपास को हम यहाँ पे लेके आते हैं। तो जैसे ही ये कंपास यहाँ पे आता है दोस्तों, ये नॉर्थ पोल क्या होगा, साउथ पोल से यहाँ पे अट्रैक्ट होगा, ठीक है। तो ये डिफ्लेक्ट करेगी नीडल। तो अब देखिए दोस्तों नॉर्थ पोल पर इस डायरेक्शन में फोर्स लग रहा है, तो इस पॉइंट पर जो magnetic field लाइंस होगी वो कुछ इस प्रकार की होंगी, ठीक है। यहाँ पे देखिए ये कुछ इस प्रकार की है, इस पॉइंट पर ये ऐसी है, ठीक है, ओके। तो अब देखते हैं दोस्तों इस पॉइंट पर magnetic field की डायरेक्शन क्या होगी। यहाँ पे हमें कंपास को लेके आना होगा। तो जैसे आप यहाँ पे कंपास को लेके आते हो दोस्तों, ये नॉर्थ पोल, ये नॉर्थ पोल रिपेल होगा, ये साउथ पोल इधर अट्रैक्ट होगा, ठीक है। तो ये कुछ इस प्रकार से मूव हो जाएगा, ठीक है। तो इस पॉइंट पर जो magnetic field की डायरेक्शन है वो कुछ इस प्रकार की है। ऐसे ही अगर दोस्तों हर एक पॉइंट पर आप magnetic field की डायरेक्शन पता करना चाहते हो तो हर एक पॉइंट पर आपको ये कंपास को लेके जाना है। आप यहाँ पे लेके गए तो ये magnetic field की डायरेक्शन कुछ इस प्रकार की होगी, आप यहाँ पे लेके गए तो ये magnetic field की डायरेक्शन ऐसी होगी, आप यहाँ पे आए तो ये डायरेक्शन ऐसी होने वाली है और यहाँ पर ये डायरेक्शन दोस्तों ऐसी होने वाली है, ठीक है। यहाँ पे भी कुछ इस प्रकार से होगा, ये magnetic field की डायरेक्शन कुछ इस प्रकार से होगी दोस्तों।
ठीक है। तो अगर दोस्तों देखिए यहाँ पर ये सारे पॉइंट्स आप जोड़ दो, हर एक पॉइंट पर अगर दोस्तों आप ये magnetic field की डायरेक्शन पता करो तो आपको जो डायग्राम मिलेगी वो कैसे मिलेगी देखिए। तो हर एक पॉइंट पर कंपास लेके अगर आप जाओगे तो आपको ये जो magnetic field लाइंस हैं वो कुछ इस प्रकार से दिखेंगी, ठीक है। मतलब किसी भी एक पॉइंट पर, इस पॉइंट पर magnetic field की डायरेक्शन क्या है, इस पॉइंट पर magnetic field की ये डायरेक्शन है। अगर इस पॉइंट पर आपको magnetic field की डायरेक्शन पता करनी है तो दोस्तों आपको क्या करना होगा, इस पॉइंट पर ये जो कर्व है इसको टेंजेंट निकालनी है और यहाँ पे एरो देखना है, उस एरो की तरफ ये एरो ड्रॉ करना होगा। इस पॉइंट पर magnetic field की ये डायरेक्शन होगी, ठीक है। यहाँ पे देखिए इस पॉइंट पर आपको क्या करना होगा, इस पॉइंट पर आपको यहाँ पे टेंजेंट निकालनी है। तो कुछ इस तरीके के, कुछ इस तरीके से दोस्तों यहाँ पे इस पॉइंट पर magnetic field की डायरेक्शन होगी, ठीक है। इसका मतलब है इस पॉइंट पर अगर आपने कंपास को रखा तो जो नॉर्थ उसकी नीडल है, नॉर्थ पोल जो है वो इस डायरेक्शन में स्टेबल रहने वाला है, ठीक है। अब दोस्तों ये जो लाइंस हैं, ये लाइंस जितनी पास पास होंगी ना उतनी वहाँ पर जो फील्ड है वो स्ट्रांग होगी, और जितनी ये लाइंस दूर दूर होंगी उतनी ये फील्ड वीक होगी। मतलब यहाँ पे ज़्यादा फोर्स नहीं लगेगा मैग्नेट का, लेकिन यहाँ पे बहुत ज़्यादा फोर्स लगेगा, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे देखिए मैग्नेटिक लाइंस बहुत पास पास है। जैसे जैसे आप दूर जाते जाओगे ये मैग्नेटिक लाइंस दूर दूर जाती जाएंगी, ठीक है, वहाँ पे फोर्स जो है मैग्नेटिक फोर्स की जो इंटेंसिटी है वो कम होती जाएगी। अब दोस्तों मैग्नेट के बाहर तो कुछ इस प्रकार से है magnetic field लाइंस, लेकिन मैग्नेट के अंदर क्या होता है, मैग्नेट के अंदर दोस्तों इनकी जो डायरेक्शन है फील्ड लाइंस की वो होती है साउथ से नॉर्थ पोल की तरफ, ठीक है, ये कुछ इस प्रकार से होती है। तो मैग्नेट के बाहर दोस्तों नॉर्थ से साउथ जा रही है मैग्नेटिक लाइंस, लेकिन मैग्नेट के अंदर साउथ से नॉर्थ कैसे जा रही है, तो इसको समझने के लिए दोस्तों देखिए यहाँ पर एक मैग्नेट है, एज्यूम करिए ये एक मैग्नेट है जिसका ये साउथ पोल है और ये नॉर्थ पोल है। अब आपने क्या किया दोस्तों, अब आपने इसको ऐसे कट कर दिया। तो जैसे दोस्तों आप इसको कट करते हो क्या होगा, इमीडिएटली इसका जो ये ये वाला पार्ट है यहाँ पे देखिए, यहाँ पे नॉर्थ पोल जनरेट हो जाएगा, मतलब ये जो पार्ट है नॉर्थ पोल की तरह बिहेव करेगा, और ये जो पार्ट है यहाँ पे, ये जो पार्ट, पार्ट है यहाँ पे देखिए ये साउथ पोल की तरह बिहेव करने लगेगा, ठीक है। तो इसके बीच में मैग्नेटिक लाइंस कैसी होंगी, देखिए यहाँ पे नॉर्थ पोल है, यहाँ पे साउथ पोल है, तो नॉर्थ से साउथ होंगी ना, ठीक है। इसीलिए दोस्तों मैग्नेट के अंदर जो फील्ड लाइंस होती हैं वो इस डायरेक्शन में होती हैं, ठीक है। अब दोस्तों ये जो magnetic field है, ये magnetic field हम बी लेटर से दिखाते हैं या फिर वेक्टर बी बोल सकते हो। ये magnetic field जैसे कि इसको मैग्नीट्यूड भी होगी और डायरेक्शन भी होगी ना, जैसे Electric field जो है हम ई लेटर से या वेक्टर ई से दिखाते थे, वैसे दोस्तों magnetic field जो है बी लेटर से दिखाएंगे हम, ठीक है। अब दोस्तों ये magnetic field के भी दो टाइप है, एक यूनिफॉर्म होती है, एक नॉन यूनिफॉर्म होती है। ये दोस्तों क्या है, देखिए यहाँ पर ये नॉन यूनिफॉर्म magnetic field है, क्योंकि इसकी इंटेंसिटी यहाँ पे अलग है, यहाँ पे ज़्यादा इंटेंसिटी है, यहाँ पे दोस्तों कम है, जितनी दूर दूर लाइन से उसकी इंटेंसिटी कम होती जाएगी, ठीक है। तो ये एक नॉन यूनिफॉर्म magnetic field है। तो यूनिफॉर्म magnetic field kya hoti hai, तो एक नॉर्थ पोल और दोस्तों यहाँ पे देखिए एक साउथ पोल है। तो ये दो पोल के बीच जो magnetic field होती है ना, ये जो magnetic field होती है, ये magnetic field काफ़ी हद तक आप इसको जो है यूनिफॉर्म एज्यूम कर सकते हो। यूनिफॉर्म magnetic field निकालने के लिए दोस्तों ये डिस्टेंस सेम होना ज़रूरी है। यहाँ पे मैंने देखिए थोड़ा सा डिस्टेंस कम दिखा है, ये सेम डिस्टेंस पर होना चाहिए कुछ इस प्रकार से। ये हर एक लाइन जो है ये सेम डिस्टेंस पे होनी चाहिए, इसको यूनिफॉर्म magnetic field बोलेंगे हम, ठीक है। तो अब दोस्तों ये जो magnetic field है ये कंसेप्ट आपके समझ में आ चुका है। अब स्टार्ट करते हैं दोस्तों ये चैप्टर जिसका नाम है magnetic field due to electric current. तो दोस्तों ये जो पूरा चैप्टर है इसके अंदर आपको दो ही कंसेप्ट अच्छे से ध्यान में रखने हैं, जिसमें से पहला कंसेप्ट मैं यहाँ पे देखिए ए लेटर से आपको बताता हूँ, वो क्या है देखिए। तो पॉइंट क्या है देखिए दोस्तों, if any charge is moving, कोई इलेक्ट्रिक चार्ज अगर मूव कर रहा है, it creates magnetic field, तो वो अपने आसपास magnetic field को क्रिएट करेगा। जैसे दोस्तों एक मैग्नेट है, ओके, नॉर्थ और साउथ पोल है, ये जैसे magnetic field यहाँ पे क्रिएट करता है, वैसे ही दोस्तों अगर कोई इलेक्ट्रिक चार्ज मूव करेगा तो अपने आसपास magnetic field को प्रोड्यूस करने वाला है, ठीक है। तो ये बात हमें कैसे समझ में आई दोस्तों, एक साइंटिस्ट थे जिनका नाम है ओर्स्टेड। तो ये ओर्स्टेड नाम के जो साइंटिस्ट थे ये एक बार एक्सपेरिमेंट कर रहे थे, वो एक्सपेरिमेंट में उनको ये बात समझ में आ गई, ठीक है। वो एक्सपेरिमेंट कैसा था देखिए, तो कुछ इस टाइप का सेटअप था दोस्तों यहाँ पर, ठीक है। ये एक सर्किट में एक वायर लगाई थी उन्होंने, और यहाँ पे दोस्तों एक छोटा सा कंपास पड़ा हुआ था। यहाँ पे दोस्तों देखिए कुछ इस प्रकार से एक कंपास पड़ा हुआ था, ठीक है, जिसके अंदर ये मैग्नेटिक नीडल थी, जिसका ये नॉर्थ पोल रेड कलर का और ये जो ब्लू कलर का दिख रहा है आपको, ये मान लेते हैं साउथ पोल है, ठीक है। तो जैसे ही उन्होंने यहाँ पे ये स्विच ऑन किया है, ये वैसे क्या होगा दोस्तों, यहाँ से ये करंट फ्लो होगा, और जैसे ही यहाँ पे दोस्तों ये करंट फ्लो हुआ ना, वैसे ही दोस्तों ये जो मैग्नेटिक नीडल है ये डिफ्लेक्ट हुई, ठीक है। जैसे दोस्तों ये magnetic field डिफ्लेक्ट हुई, यहाँ से ये प्रूव होता है कि ये वायर, वायर के अंदर करंट मूव कर रहा है, मतलब क्या हो रहा है दोस्तों, चार्ज मूव कर रहा है। तो अगर चार्ज मूव करेगा तो ये अपने आसपास क्या करेगा, ये अपने आसपास magnetic field को प्रोड्यूस कर, करने वाला है, ठीक है। तो यहाँ पे magnetic field है, इसी वजह से दोस्तों ये मैग्नेट क्या हुआ, डिफ्लेक्ट हुआ, ओके। तो दोस्तों यहाँ से एक बात प्रूव होती है कि किसी वायर में से अगर करंट मूव कर रहा है तो उसके आसपास magnetic field प्रोड्यूस होगी। So if a current flows through a wire, किसी वायर में से अगर करंट फ्लो करता है तो उसके आसपास क्या होगी, magnetic field is produced around that wire. ये आपको ध्यान में रखना है, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ओके, जिसको कि हमने ए नाम से यहाँ पे डिनोट किया है। तो अब दोस्तों ये जो magnetic field है वो magnetic field का यहाँ पे पैटर्न कैसे होगा, जैसे बार मैग्नेट की magnetic field ऐसी होती है दोस्तों, तो ये वायर के अराउंड जो magnetic field बनेगी वो कैसी बनेगी, तो वो आप ध्यान में रखिए दोस्तों, वो एक कॉन्सेंट्रिक सर्कल्स जो है ना, ये कुछ इस प्रकार की बनती है। देखिए ये इसके अराउंड जो magnetic field बनेगी ये कुछ इस प्रकार की बनेगी, इस पॉइंट पर इस प्रकार की बनेगी। अगर इस पॉइंट पर आपको निकालनी है तो इस पॉइंट पर magnetic field ऐसी होगी, ठीक है, ऐसी होगी ये magnetic field. इस पॉइंट पर अगर आपको निकालनी है, देखिए इस पॉइंट पर ये magnetic field ऐसी होगी, ठीक है, ये कुछ ऐसे कॉन्सेंट्रिक सर्कल्स होंगे, ये वर्टिकल प्लेन में होगी ऐसे, ठीक है। तो अब दोस्तों ये magnetic field की डायरेक्शन निकालने के लिए आपको क्या करना होगा, आपको यहाँ पे एक कंपास को लेके आना आना होगा, ठीक है। तो जैसे दोस्तों आप यहाँ पे देखिए कंपास को लेके आते हो ना, जिस साइड में इसका नॉर्थ पोल मूव करेगा उसी डायरेक्शन में magnetic field की डायरेक्शन होगी, ठीक है। तो जब करंट वायर के अंदर से ऊपर की तरफ मूव करता है ना, तो यहाँ का जो कंपास है वो इधर डिफ्लेक्ट करता है, ठीक है। तो यहाँ पे दोस्तों magnetic field की जो डायरेक्शन है वो ऐसी होगी, ये ऐसी होगी। देखिए यहाँ से घूम करके इधर ये एरो ऐसा होगा, ठीक है। यहाँ पे देखिए यहाँ से जा रही है, ये एरो यहाँ से जा रहा है, यहाँ से वापस आ रहा है। तो यहाँ पे इस डायरेक्शन में एरो, यहाँ पे इस डायरेक्शन में एरो, अगर करंट ऊपर की तरफ जा रहा है तो। और अगर दोस्तों करंट नीचे की तरफ जा रहा है तो ये डायरेक्शन उल्टी हो जाएगी, ठीक है। तो ये डायरेक्शन को ध्यान में रखने के लिए दोस्तों आपको एक रूल यूज़ करना है यहाँ पर, जो कि है राइट हैंड थंब रूल, ठीक है। इस राइट हैंड थंब रूल को आपको यूज़ करना है ताकि आप यहाँ पे आसानी से magnetic field की डायरेक्शन पता कर सको, ठीक है। तो यहाँ पे दोस्तों दो कंसेप्ट हम लेते हैं। एज्यूम करते हैं एक वायर है, इस वायर के अंदर ऊपर की तरफ करंट मूव कर रहा है और दूसरी जो वायर है इस वायर में नीचे की तरफ करंट मूव कर रहा है, ठीक है, ओके। तो इस पॉइंट पर और इस पॉइंट पर magnetic field कैसी होगी, जैसे कि हम यहाँ पे देख चुके हैं दोस्तों magnetic field तो ये कॉन्सेंट्रिक सर्कल से बनी बनी ये ये कुछ इस प्रकार की होगी, ठीक है। यहाँ पे भी जो magnetic field होगी वो कुछ इस प्रकार की होगी, ये magnetic field ऐसी होगी यहाँ पर, ठीक है। लेकिन इनकी डायरेक्शन पता करने के लिए दोस्तों राइट हैंड थंब रूल आपको यूज़ करना होगा। तो राइट हैंड थंब रूल कैसे यूज़ करते हैं दोस्तों, तो ये जो कंडक्टर है, एज्यूम करिए कि आप इसको हाथ में पकड़ रहे हो, ठीक है, आप इसको, ये जो पाम है आपका इसमें पकड़ रहे हो, ओके। तो इसको इस तरीके से पकड़ना है आपको ताकि आपका जो अंगूठा है ना ये करंट की डायरेक्शन में हो, ठीक है। तो इस कंडक्टर को आप कैसे पकड़ोगे, देखिए दोस्तों ये जो कंडक्टर है एज्यूम करते हैं ये वो कंडक्टर है जिसके अंदर ऊपर की तरफ करंट मूव कर रहा है, ठीक है। तो आप अपना राइट हैंड लोगे जिसमें जो थंब की डायरेक्शन है वो करंट की डायरेक्शन में आप रखोगे, ठीक है। तो ये थंब ऐसा रखना है और इसको ऐसे होल्ड करना है, ठीक है। तो जब आप इसको ऐसे होल्ड करोगे तो आपकी जो फिंगर्स हैं जिस डायरेक्शन में कर्ल करेंगी उसी डायरेक्शन में यहाँ पे magnetic field होगी, ठीक है। तो ये कंडक्टर है, इसको आप देखिए थंब ऐसे रख के होल्ड करोगे और ऐसे इसको क्या करोगे, ऐसे यहाँ पे देखिए इसको कुछ इस प्रकार से क्या करोगे, कर्ल करोगे। जैसे अगर वर्टिकल प्लेन में आपको देखना है तो ये कंडक्टर है, इसमें करंट ऊपर की तरफ है, तो आपको इसको ऐसे होल्ड करना है और फिंगर्स जो है वो उसको ऐसे कर्ल करना है।
ठीक है। तो यहाँ पे देखिए ये फिंगर्स कर्ल करने की डायरेक्शन ऐसी है ना, यहाँ पे ऐसी है, तो यहाँ पे दोस्तों जो magnetic field की डायरेक्शन होगी वो ऐसी होगी। ऐसे फिंगर्स को कर्ल करोगे, अंगूठा अगर ऊपर है तो आप फिंगर्स को ऐसे कर्ल करोगे, ठीक है। तो ये देखिए ये डायरेक्शन कुछ इस प्रकार की होगी, यहाँ पे एरो उधर, यहाँ पे जो एरो है वो इस डायरेक्शन में। ये magnetic field की डायरेक्शन क्यों इंपॉर्टेंट है इसका पता आपको बाद में चलेगा, ठीक है। अब यहाँ पे दोस्तों देखिए ये जो कंडक्टर है, ये कंडक्टर में से करंट जो है नीचे की तरफ फ्लो कर रहा है, ठीक है। तो एज्यूम करते हैं ये कंडक्टर है दोस्तों, और इस कंडक्टर में देखिए नीचे की तरफ करंट मूव कर रहा है। तो आप अब ऐसे नहीं होल्ड कर सकते इसको, थंब को ऊपर रख के नहीं होल्ड कर सकते, क्योंकि अंगूठा आपका क्या होना चाहिए दोस्तों, अंगूठा जो है आपका वो नीचे की तरफ होना चाहिए, ठीक है। तो आप इसको ऐसे नहीं होल्ड कर सकते, ठीक है, अंगूठा आपका नीचे की डायरेक्शन में होना चाहिए, ठीक है। तो दोस्तों आपको होल्ड करते वक्त कैसा होल्ड करना होगा, आपको ये जो अंगूठा है उसको नीचे की तरफ करना होगा कुछ इस प्रकार से, ठीक है। और आपको ऐसे होल्ड करना है, अंगूठा आपका नीचा होना, नीचे होना चाहिए और आपको ऐसे होल्ड करना है, ठीक है। तो अब आपके जो फिंगर्स हैं, ये फिंगर्स किस डायरेक्शन में कर्ल हो रहे हैं, इस डायरेक्शन में कर्ल कर्ल हो रहे हैं ना, ठीक है। तो यहाँ पे जो डायरेक्शन होगी वो क्या होगी, देखिए ये डायरेक्शन होगी magnetic field की, यहाँ से एरो आ रहा है, फिंगर्स ऐसे कर्ल हो रहे हैं, ठीक है। तो ये magnetic field की डायरेक्शन होगी अगर करंट नीचे की तरफ जा रहा है वायर के अंदर से, और ये डायरेक्शन होगी magnetic field की अगर करंट ऊपर जा रहा है, ठीक है, ओके। तो ये magnetic field की डायरेक्शन पता करने के लिए दोस्तों हमने यहाँ पे जो रूल यूज़ किया है, इस रूल को राइट हैंड थंब रूल बोलते हैं। तो अब दोस्तों ये पॉइंट जो है ए पॉइंट, ये आपके समझ में आ चुका है। ये, ये पॉइंट क्या है, अगर कोई चार्ज मूव कर रहा है तो उसके आसपास magnetic field प्रोड्यूस हो जाएगी, मतलब किसी वायर के अंदर से अगर करंट फ्लो होगा तो उसके आसपास magnetic field प्रोड्यूस होगी। उसकी डायरेक्शन भी कैसे पता करते हैं हम यहाँ पे देख चुके हैं, ठीक है। अब देखते हैं दोस्तों दूसरा पार्ट आपको क्या ध्यान में रखना है। तो अब दोस्तों ये दूसरा पॉइंट क्या है, देखिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। If any charge is moving in a magnetic field it will experience a force. इसका मतलब क्या है, अगर कोई इलेक्ट्रिक चार्ज magnetic field के अंदर मूव करेगा तो उसके ऊपर एक फोर्स लगेगा, वो एक फोर्स को एक्सपीरियंस करने वाला है, ठीक है। इसको समझते हैं। तो सपोज दोस्तों यहाँ पे एक यूनिफॉर्म magnetic field है, मान लेते हैं ये magnetic field है यहाँ पर, जिसको हम बी लेटर से दिखाते हैं, ठीक है। तो इसके अंदर अगर कोई चार्ज है, मान लेते हैं यहाँ पे अगर कोई चार्ज है क्यू, अगर ये रुका हुआ है तो इसके ऊपर कोई फोर्स नहीं एक्ट होगा, ठीक है। लेकिन अगर दोस्तों ये चार्ज इसके अंदर अगर मूव करेगा ना तो इसके ऊपर एक फोर्स लगने वाली है, ठीक है। ये magnetic field अगर ये चार्ज मूव करेगा तो उसके ऊपर एक फोर्स लगाएगी, ठीक है। तो मान लेते हैं दोस्तों देखिए ये जो क्यू चार्ज है इस magnetic field के अंदर वी वेलोसिटी से मूव कर रहा है, इस डायरेक्शन में मूव कर रहा है, और जिस डायरेक्शन में मूव कर रहा है वो और magnetic field के बीच जो एंगल है एज्यूम करते हैं वो थीटा है, ठीक है। तो अब क्या होगा दोस्तों, ये जो चार्ज है इस चार्ज के ऊपर एक फोर्स लगेगी, अगर magnetic field के अंदर दोस्तों चार्ज रुका हुआ है तो उसके ऊपर कोई फोर्स नहीं लगेगा, लेकिन अगर चार्ज मूव करेगा तो उसके ऊपर एक फोर्स लगेगा, ठीक है। तो ये जो फोर्स है, ये फोर्स किस पे डिपेंड रहता है दोस्तों? ये जो फोर्स है ये इस चार्ज के वैल्यू पे डिपेंड होता है, ठीक है। So force depends on this charge, okay. दूसरी बात जो है दोस्तों, यहाँ पे देखिए, ये फोर्स जो जितना फोर्स लगने वाला है इसके ऊपर, वो फोर्स ये वेलोसिटी पे भी डिपेंड करेगा, वी पे भी डिपेंड करेगा। दोस्तों ये जो फोर्स है, ये फोर्स जो है ये magnetic field की जो इंटेंसिटी है उस पर भी डिपेंड करने वाला है, ओके। और एक फैक्टर है दोस्तों जिस पे ये फोर्स डिपेंड करने वाला है, वो फैक्टर क्या है? ये जो वेलोसिटी है और जो magnetic field है, ये दोनों के बीच का जो एंगल है इस पे डिपेंड करने वाला है। So it depends also on theta. तो अगर चार्ज magnetic field में मूव करेगा तो इसके ऊपर जो फोर्स लगेगा वो फोर्स दोस्तों ये चार फैक्टर पे डिपेंड करता है, ठीक है। तो वो जो फोर्स है उस फोर्स का जो फॉर्मूला है वो आपको यहाँ पे मैं बताता हूँ, इसका डेरिवेशन करना ज़रूरी नहीं, सिर्फ आपको ये फॉर्मूला ध्यान में रखना है, ठीक है। तो ये जो फोर्स है इसके ऊपर लगने वाला वो कितना होगा दोस्तों? वो फोर्स होगा Q into V into B into sine theta, इतना फोर्स लगने वाला है। ये जो चार्ज है इस चार्ज पर इतना फोर्स लगने वाला है, ठीक है। तो chapter number two mathematical methods जो था क्लास इलेवंथ में, उसमें दोस्तों हम पढ़ चुके हैं कि वेक्टर प्रोडक्ट क्या होता है, ए क्रॉस बी क्या होता है। यहाँ पे देखिए इसकी मैग्नीट्यूड हम कैसे पता करते हैं, तो इसकी मैग्नीट्यूड पता करने के लिए हम इसकी मैग्नीट्यूड इंटू इसकी मैग्नीट्यूड इंटू दोनों के बीच का साइन ऑफ एंगल लेते हैं ना, ठीक है। तो यहाँ पे दोस्तों देखिए वी और बी इंटू साइन थीटा है, तो ये ए बी साइन थीटा जैसा है, तो ये वी और बी का यहाँ पे आप क्रॉस प्रोडक्ट है ऐसा पुट कर सकते हो। तो ये स्केलर फॉर्म है, अगर सिर्फ मैग्नीट्यूड निकालनी है आपको फोर्स की तो आप ऐसे निकाल सकते हो। और क्योंकि दोस्तों फोर्स एक वेक्टर क्वांटिटी है तो वेक्टर फॉर्म में इसको कैसे लिखोगे, vector F is equal to Q into ये वी बी साइन थीटा आप कैसे लिखोगे दोस्तों, देखिए यहाँ पे V cross V cross B लिखोगे। वी क्रॉस बी का मतलब क्या है दोस्तों, ये क्रॉस प्रोडक्ट है। वी क्रॉस बी कैसे निकालते हैं, ए क्रॉस बी जैसे हम निकालते थे ए बी साइन थीटा, वैसे वी क्रॉस बी कैसे निकालेंगे, वी बी साइन थीटा। तो फोर्स की अगर वैल्यू आपको निकालनी है तो दोस्तों ये फॉर्मूला यूज़ करना होगा, ओके। और वेक्टर फॉर्म में अगर उसको लिखना है आपको तो ऐसे लिखना होगा। तो फोर्स की डायरेक्शन कैसे निकालते हैं, ये फोर्स किस डायरेक्शन में लगेगा उसके बारे में हम बाद में बात करेंगे, लेकिन उससे पहले दोस्तों यहाँ पे कुछ केसेस देखते हैं। तो केस नंबर वन देखते हैं। उससे पहले हमने क्या देखा दोस्तों, अगर किसी magnetic field में, अगर कोई magnetic field है, यहाँ पे कोई magnetic field है, इस फील्ड के अंदर अगर चार्ज मूव करेगा वी वेलोसिटी से, तो इसके ऊपर एक फोर्स लगने वाली है, जो फोर्स कितनी होती है, Q into V into B into what, sine theta. V मतलब वेलोसिटी, बी मतलब magnetic field, थीटा मतलब इन दोनों के बीच का जो एंगल है वी और बी के बीच का, वो थीटा से हम बोलते हैं। और ये जो चार्ज है उस चार्ज की वैल्यू यहाँ पर आपको लिखनी है, ठीक है।
तो अब यहाँ पे केस नंबर वन देखते हैं। अगर ये एंगल we और बी के बीच का अगर 90 डिग्रीज होगा तो फोर्स कितनी लगेगी। तो देखिए दोस्तों ये चार्ज है और ये चार्ज इस डायरेक्शन में मूव कर रहा है, ये वेलोसिटी है, ये जो है ये magnetic field की डायरेक्शन है। तो magnetic field और वेलोसिटी के बीच एंगल कितना है दोस्तों, अब यहाँ पे देखिए 90 डिग्रीज। चार्ज है यहाँ पर एज्यूम करते हैं क्यू है। तो अब दोस्तों इस चार्ज के ऊपर कितना फोर्स लगेगा, यहाँ पे थीटा की वैल्यू आपको 90 पुट करनी होगी। तो फोर्स क्या होगा दोस्तों, देखिए यहाँ पे F will be equal to what, Q into V into B, Q into V into B और साइन थीटा, साइन 90 कितना होता है, साइन 90 होता है दोस्तों यहाँ पे देखिए वन। तो जो फोर्स ये चार्ज एक्सपीरियंस करने वाला है वो कितना होगा, Q into V into B, ठीक है। तो अगर थीटा 90 डिग्रीज हुआ दोस्तों तो इतना फोर्स लगेगा इसके ऊपर। ओके, अब देखते हैं केस नंबर टू। तो अगर दोस्तों थीटा ज़ीरो डिग्रीज है या फिर 180 डिग्रीज है तो फोर्स कितना होगा। Theta is equal to zero degrees का मतलब क्या है, जिस डायरेक्शन में बी है उसी डायरेक्शन में ये चार्ज भाग रहा है। तो यहाँ पे दोस्तों वी और बी के बीच एंगल कितना है, ज़ीरो है। और theta is equal to one eighty का मतलब क्या है कि दोस्तों बी की जो डायरेक्शन है उसके अपोजिट डायरेक्शन में ये भाग रहा है। तो ये जो चार्ज है अगर इधर भागेगा तो थीटा ज़ीरो एज्यूम करना है, और अगर ये इधर भागेगा तो आपको थीटा वन एटी एज्यूम करना है। अब दोनों केसेस में फोर्स कितना आएगा वो, वो हम यहाँ पे देखते हैं। तो फोर्स कितना है देखिए दोस्तों यहाँ पे force is equal to Q into V into B, ये जो पहली केस है इसके अंदर theta is equal to zero put करते हैं। तो साइन क्या होगा दोस्तों यहाँ पे ज़ीरो, तो साइन ज़ीरो क्या होता है, साइन ज़ीरो होता है दोस्तों ज़ीरो, ठीक है। तो चार्ज अगर ऐसे भागेगा तो फोर्स क्या होगा दोस्तों यहाँ पे ज़ीरो होगा, लेकिन चार्ज अगर किसी एंगल से भागेगा तो ही उस पर फोर्स लगने वाला है। अगर magnetic field के डायरेक्शन में या उसके अपोजिट डायरेक्शन में भागेगा तो कोई फोर्स नहीं लगेगा, ठीक है। जैसे कि देखिए यहाँ पे दोस्तों अगर अपोजिट डायरेक्शन में भागेगा तो थीटा कितना होगा यहाँ पे वन एटी होगा, ठीक है। तो उस, उस केस में फोर्स कितना होगा देखिए, F will be equal to what, Q into V into B into what, sine यहाँ पे वन एटी पुट करना है। साइन ज़ीरो हो या साइन वन एटी हो इसकी वैल्यू क्या होती है दोस्तों, ज़ीरो होती है। तो ये Q V B into zero क्या हो जाएगा दोस्तों, ये ज़ीरो हो जाएगा। तो force will be zero. So if the charge is moving in the direction of magnetic field और opposite direction of magnetic field, it will not experience a magnetic force, ठीक है। अब देखते हैं दोस्तों यहाँ पे केस नंबर थ्री, ठीक है। ये केस थ्री क्या है देखिए दोस्तों, if v is equal to zero, if v is equal to zero मतलब वेलोसिटी ज़ीरो है, मतलब दोस्तों क्या है कि चार्ज मूव ही नहीं कर रहा है, ये magnetic field के अंदर चार्ज मूव ही नहीं कर रहा है। तो अगर ये मूव ही नहीं करेगा तो इसकी वेलोसिटी क्या होगी, इसकी स्पीड जो है बोल सकते हो आप यहाँ पे ज़ीरो होगी, ठीक है। तो अगर v की वैल्यू ज़ीरो होगी तो फोर्स कितना होगा, फोर्स का इक्वेशन हमें पता है F is equal to Q into V into B into what, sine theta, ठीक है। तो यहाँ पे अगर v की वैल्यू आप ज़ीरो पुट करते हो तो ये पूरा के पूरा इक्वेशन ज़ीरो ही होने वाला है। तो force will be zero if the charge is at rest. तो चार्ज अगर रेस्ट में होगा तो उसके ऊपर कोई फोर्स नहीं लगेगी। ये अगर इस डायरेक्शन में भागेगा magnetic field के तो भी कोई फोर्स नहीं एक्ट होगी उस पर, या अपोजिट डायरेक्शन में भागेगा तो भी कोई फोर्स यहाँ पे एक्ट नहीं होने वाली है, ठीक है। लेकिन अगर ये इंक्लिनेशन, ऐसे कोई इंक्लाइन डायरेक्शन में भागे तो इसके ऊपर फोर्स लगेगा। और मैक्सिमम फोर्स कब लगेगा दोस्तों, जब देखिए यहाँ पे ये परपेंडिकुलर भागेगा। जब ये magnetic field को ऐसे परपेंडिकुलरली काटते हुए भागेगा ना तो इसके ऊपर मैक्सिमम फोर्स लगने वाली है, ये मैक्सिमम वैल्यू है उसकी, ओके। तो अब हमने दोस्तों ये तो पता कर लिया है कि चार्ज अगर magnetic field के अंदर भागेगा तो उसके ऊपर कितना फोर्स लगेगा। फोर्स का फॉर्मूला हम यहाँ पे देख चुके हैं, लेकिन फोर्स की डायरेक्शन क्या होगी दोस्तों उसको हम नेक्स्ट वीडियो में पढ़ने वाले हैं। तो मिलते हैं दोस्तों आपसे अगले वीडियो में, धन्यवाद।